स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम करंट अफेयर्स की वीडियो लेकर आए हैं और यह करंट अफेयर्स 29 मार्च 2021 की हैं। और यह पाँच पॉइंट इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। इस वीडियो को आप लोग लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें आप लोग। तो आपके टॉपिक की शुरुआत करने जा रहे हैं हम। देखिए, इसमें पहला पॉइंट आपके सामने है, भारत और अमेरिका का दो दिवसीय अभ्यास शुरू हुआ है और इस अभ्यास का नाम है पेरेक्स सैन्य अभ्यास। ये सही पॉइंट आपके प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो ये ध्यान रखें आपकी, भारत और अमेरिका ने अभी हाल ही में मिलकर एक संयुक्त सैन्य अभ्यास किया है और इसका नाम है पेरेक्स सैन्य अभ्यास। यह हिंद महासागर में किया गया है। और इसके बाद पॉइंट है नंबर दो, उनतीस मार्च उन्नीस सौ चौवन को नई दिल्ली में राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय का उद्घाटन किया गया था। तो ये डेट आप ध्यान रखें कि 29 मार्च को इसके यादगार के रूप में इस पॉइंट को हमने शामिल किया है, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन प्रतियोगी परीक्षा में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो ये ध्यान रखें आपकी 29 मार्च उन्नीस सौ चौवन को नई दिल्ली में राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय का उद्घाटन किया गया था। और इसके बाद इसमें पॉइंट नंबर तीन है, स्वेज नहर में फंसे जहाज को निकालने के लिए काम युद्ध स्तर पर जारी किया गया है। ये चर्चा में रहा है पॉइंट आपका अभी हाल ही में। अगर आपको ये ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है तो आप लोग नेट पर जाकर इसको सर्च कर सकते हैं, लेकिन हमने आपको इतनी जानकारी दे दी है कि अभी हाल ही में कौन सी नहर चर्चा में रही है। तो इसका नाम है स्वेज नहर। और आपको बता दें हम कि स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है और यह दुनिया की सबसे लंबी जहाजी नहर भी है। और स्वेज नहर पर मिस्र देश का अधिकार है और इसके इंजीनियर का नाम है फर्डिनेंड डी लेसेप्स, जिसकी देखरेख में ये नहर बनवाई गई थी। तो ये ध्यान रखें आपकी स्वेज नहर में फंसे जहाज को निकालने के लिए काम युद्ध, युद्ध स्तर पर जो है चल रहा है। इसके बाद इसमें पॉइंट आपका नंबर चार, भारत ने इंग्लैंड को हराकर सीरीज अपने नाम की है। यानी कि अभी हाल ही में भारत और इंग्लैंड के मैच हुए थे जिसमें भारत ने इंग्लैंड को हरा दिया है। इसमें टी ट्वेंटी और वनडे और टेस्ट मैच ये सभी इसमें इंग्लैंड को हरा दिए हैं, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन पेपर में कई बार आ चुके हैं खेल जगत के क्वेश्चन।
और इसके बाद पॉइंट नंबर पाँच है, भोपाल और भुवनेश्वर के लिए संगम नगरी से उड़ान सेवा शुरू की गई है। यानी कि भोपाल आपका लगता है मध्य प्रदेश में और भुवनेश्वर उड़ीसा राज्य में है। तो यहाँ पर जो है संगम नगरी से उड़ान सेवा शुरू की गई है अभी हाल ही में। तो ये पांच पॉइंट आपके लिए प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। इन सभी पॉइंटों को आप लोग नोट भी कर सकते हैं, क्योंकि इनमें से आपको प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन जरूर मिलेगा। और इसी चैनल के माध्यम से आपको समय-समय पर विभिन्न प्रकार की करंट अफेयर्स और नई भर्ती के संबंध में सूचनाएं जारी भी की जाती हैं। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, जिससे कि हम आगे भी इसी प्रकार की नई-नई वीडियो आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।